नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल पर दोस्तों मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक से चार फरवरी के लिए दैनिक राशी फल आई ये शुरू करते हैं और देखते हैं आपका आने वाला दिन कैसा रहेगा पांचवी राशी लेते हैं सिंग राशी सिंग राशी एक फरवरी आपके लिए सुखत दिन रहेगा इस दिन स्थिर्ता आपके अंदर रहेगी साथ ही साथ कुछ चंचलता भी आपके अंदर रहेगी यानि एक प्रकार का स्थिरता और चंचलता का बढ़िया तालमेल आपके भीतर रहेगा इस दिन आप अपने विचारों को सामने रखने में थोड़ा हिचकी चाहट महसूस करेंगे लेकिन साथ ही आपके विचारों में एक नवीनता एक पोशक्ता भी होगी इस दिन आपके दौरा सुझाए गए विचार सराहनी हो सकते हैं लेकिन अपने विचारों को सुझाना ही आपके लिए मुश्किल हो जाएगा इस दिन आप जिन विश्यों पर विचार करेंगे उन विश्यों पर आगे बढ़कर के कारे करना आप के लिए संभव नहीं होगा इसलिए अपने मन में चल रही बातों को अपने मन में चल रहे उधिरबुन को ज्यादा तर लोगों के सामने ना कहें तो अच्छा रहेगा इस दिन आप कुछ हैसे गंभीर निर्ड़े लेने के बारे में सिर्फ विचार करेंगे निर्ड़े नहीं लेंगे लेकिन साथ ही साथ उन विचारों को अगर आप मूर्त रूप देने का प्रयास करते हैं तो उसके लिए अगला दिन दो फरवरी का बड़ा बढ़िया रहेगा और आपका सानिध और आपका जो एक मिलन सार व्यक्तित तो है ये लोगों को बहुत अच्छा भी लगेगा इस दिन कोई रहस से आपके सामने उजागर भी हो सकता है लेकिन अगर कोई रहस से आप जान जाएं तो उस पर चुब बने रहें यही आपके लिए बेहतर होगा नए कार्यों को शुरू करने के लिए यह सर्वत्तम दिन है और सफलता प्राप्त करने के लिए भी सर्वत्तम दिन है बशर्ते आप अपने काम में पूरी करा 100% इंवाल्व हो जाएंगे तीन फरवरी के दिन थोड़ा सपन दर्शी बखती रहेंगे इस दिन ख्यालों और ख्यालों की दुनिया में आप रहेंगे या कहें ग्रस्त हो जाएंगे दोनों ही हो सकता है आप ख्याली पुलाव बनाना शुरू कर देंगे आप उचे उचे विचार करेंगे लेकिन उन वि अच्छे तक पहुचेंगे कैसे इसके बारे में भी करम शह इस्टेप बाई श्टेप विचार करना शुरू करें और आप देखेंगे कि विचार बन रहे हैं आ रहे हैं क्योंकि इस दिन आप बहुत ही कलपनाशील वक्ती रहेंगे अता अपनी योजनाओं को सकारात्मक र सकते हैं इस दिन कुछ ऐसा होगा जिसकी वज़ा से आपका मन कहीं भी नहीं लगेगा आपको लगेगा चीजें अब आपके फेवर में नहीं है या अब आपका मन उन चीजों में नहीं लग रहा है अता आपको चीजों से हट जाना चाहिए एक प्रकार की विमुक्ता का भ पूरे संकेत हैं लेकिन इसके बावजूद आप इंट्रेस्टेट कम रहेंगे और आपका जो इंट्रेस्ट है आपके रूची है इसके कम होने की वज़ा से सफलता संदिध्ध हो जाती है अता अपनी रूची को यदि आप बनाए रखने में सफल होते हैं चार फरवरी को तो अनगो अपने सुझाओ जरूर लिखें इस वीडियो को लाइक करें शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा धन्यवाद नमस्कार